अगर आप realme 8 5G इस्तेमाल करते हो और आप अपने फ़ोन में app lock करना चाहते हो, मतलब कि किसी भी एप्लीकेशन को लॉक करना चाहते हो, जैसे कि गैलरी एक बहुत ही सेंसिटिव ऐप है, आप अगर उसे लॉक करके रखोगे तो आपके बिना परमिशन के कोई भी आपका गैलरी जो है एक्सेस नहीं कर पाएगा। तो ऐसे ही अगर आप किसी भी एप्लीकेशन को लॉक करना चाहते हो तो कैसे कर सकते हो? इसके लिए आपको कोई भी एप्लीकेशन डाउनलोड नहीं करना है, आपको सीधा अपने सेटिंग में चले जाना है। सेटिंग में जाने के लिए आप ऊपर से नोटिफिकेशन बार को नीचे ला के भी सेटिंग में जा सकते हो या फिर ऐप गैलरी को ओपन करके भी सेटिंग में जा सकते हो। मैंने यहाँ पे ऐप गैलरी को ओपन कर लिया है। अभी मैं यहाँ पे सेटिंग में टैप करूँगा।
जैसे ही हम सेटिंग पे टैप करेंगे कुछ ऐसा ऑप्शन हमें देखने को मिलेगा। यहाँ पे हमें स्क्रॉल करके नीचे आ जाना है। नीचे आने के बाद हमें यहाँ पे एक ऑप्शन देखने को मिलेगा प्राइवेसी नाम का। जस्ट हमें इस प्राइवेसी नाम के ऑप्शन पे टैप करना है। टैप करते ही कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिलेगा और यहाँ पे हमें देखने को मिल जाएगा app lock. तो जस्ट हमें app lock पे टैप कर देना है। अगर हम फर्स्ट टाइम app lock पे टैप कर रहे हैं तो यहाँ पे हमें सेटिंग देखने को मिलेगा। तो जस्ट हमें सेटिंग पे टैप कर देना है। जैसे ही हम सेटिंग पे टैप करेंगे यहाँ पे हमें कोई भी सिक्स डिजिट का पासवर्ड दे देना है। सिक्स डिजिट का पासवर्ड दे के हमें पासवर्ड को जो है फिर से री एंटर कर लेना है। जैसे ही हम पासवर्ड को फिर से री एंटर कर लेंगे यहाँ पे हमें एक सिक्योरिटी क्वेश्चन पूछा जाएगा, क्या है आपका टीचर का नाम। तो जस्ट हमें यहाँ पे सही से अपना टीचर का नाम दे देना है, क्योंकि अगर हम गलती से पासवर्ड को भूल जाते हैं तो अगर हम पासवर्ड को रीसेट और फॉरगॉट करने जाएंगे तो हमें वहाँ पे यही क्वेश्चन दिखाया जाएगा और हमें आंसर जो है सही देना है। तो सही डालेंगे तो याद रहेगा और आंसर सही डालेंगे तभी पासवर्ड फॉरगॉट हो पाएगा। तो यहाँ पे सही आंसर दे देना है। आंसर देने के बाद आपको सिंपली राइट पे टैप कर देना है। जैसे आप राइट पे टैप करोगे तो यहाँ पे आपको वो सभी एप्लीकेशंस देखने को मिल जाएंगे जो आपके फ़ोन में अभी इंस्टॉल होंगे। तो यहाँ पे मैं अमेज़न को आपको लॉक करके दिखाऊंगा। तो जस्ट मैं अमेज़न पे टैप करूँगा और अमेज़न वाला आइकॉन जो है वहाँ पे ब्लू हो गया है, आप देख सकते हैं। तो जस्ट अमेज़न पे टैप करते ही अमेज़न जो है लॉक हो गया है। अभी मैं अगर होम बटन को प्रेस करता हूँ और उसके बाद अमेज़न ऐप को ओपन करने की कोशिश करता हूँ तो मैं देखूँगा मुझे यहाँ पे पासवर्ड देना पड़ेगा। तो जैसे ही मैं पासवर्ड दूंगा उसी के बाद अमेज़न ऐप जो है अनलॉक हो पाएगा। तो हाँ यार, ऐसे ही बहुत ही ईजिली आप किसी भी एप्लीकेशन को लॉक कर सकते हो।
वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा।